Mamma's kindergarten की इस सीरीज़ में आप सभी मम्मीज़ का स्वागत है। आज हम जानेंगे LINING पैटर्न जो बच्चों को इंट्रोड्यूस किए जाते हैं नर्सरी क्लास में। सबसे पहले आती है स्लीपिंग लाइन, सेकंड है स्टैंडिंग लाइन, थर्ड है स्लांटिंग लाइन और फोर्थ है कर्व्ड लाइन। तो हम जानने का प्रयास करेंगे किस तरह से इन LINING पैटर्न को बच्चों के लिए और इजी और इंटरेस्टिंग बनाया जाए। LINING पैटर्न बच्चों को सिखाते समय सबसे पहले हमें बहुत ही नज़दीक में डॉट बनाने हैं और बच्चों को इन डॉट्स पर ट्रेसिंग करने की प्रैक्टिस करवानी है और सारी LINING एक साथ इंट्रोड्यूस नहीं करनी है, एक एक करके बच्चे को LINING से इंट्रोड्यूस करना है। जब आप इस तरह से डॉट डॉट वाली ट्रेसिंग करवा लें, फिर आप डॉट के बाद में डैश के रूप में बच्चों को ट्रेसिंग करने के लिए दें। थोड़ी थोड़ी दूर दूर आप डैश बनाइए ताकि बच्चा उस पर अच्छे से प्रैक्टिस कर पाए। इन दो पैटर्न के बाद में आप इस तरह से डॉट बना दीजिए और बच्चे को कहिए इस डॉट को नेक्स्ट वाले डॉट से मिलवाए। इस तरह से आप डॉट के हेल्प से बच्चे को कर्व, LINING स्टेंडिंग, स्लीपिंग और स्लांटिंग लाइन की प्रैक्टिस करवाइए। पर इन्हीं प्रैक्टिस के थ्रू बच्चा सारी लर्निंग नहीं सीख सकता क्योंकि वो बहुत जल्दी बोर हो जाता है। तो आगे मैं कुछ इंटरेस्टिंग सी वर्कशीट शेयर करूँगी आप सभी के साथ में कि आप उनकी लर्निंग को और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना पाएंगे। यहाँ पे स्टैंडिंग लाइन की कुछ वर्कशीट मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे बलून का एक पैटर्न दिया है और जो बलून की डोरी होती है उससे मैंने यहाँ पे डैश करके छोड़ा है, जिस पे आप बच्चे को ट्रेसिंग करवा सकते हैं। और बच्चे को लिए और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप उससे बोलिए जब आप ट्रेसिंग करोगे तो आपको कलरिंग करने के लिए दी जाएगी। जैसा कि बच्चों को कलरिंग में बहुत इंटरेस्ट होता है तो वो खुशी-खुशी आपकी ट्रेसिंग को कर लेंगे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे बादलों का डिज़ाइन लिया है। थर्ड नंबर मैंने यहाँ पे एक फ्लावर का डिज़ाइन ड्रॉ किया है। मैंने कोशिश की है कि सभी सिंपल और बहुत ही इजी से डिज़ाइन ले पाऊँ ताकि किसी भी पेरेंट को दिक्कत नहीं हो वो डिज़ाइन ट्रेस करने में। फोर्थ नंबर पे मैंने यहाँ पे एक ट्री का डिज़ाइन ट्रेस किया है। आप हो सके तो कोशिश कीजिएगा जो हम नीचे LINING दे रहे हैं, जो ट्रेसिंग बच्चे के लिए तैयार कर रहे हैं, उन्हें जैसे जैसे हम बच्चे का लेवल बढ़ाते जाएं, छोटी से बड़ी, बड़ी फिर और बड़ी, इस तरह से बच्चे की जो कंसंट्रेशन होता है और जो बच्चे की ग्रिप होती है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने एक फ़ैन का डिज़ाइन ट्रेस किया है। इसी तरह से मैंने यहाँ पे एक लॉलीपॉप का डिज़ाइन बनाया है।
तो ये कुछ डिज़ाइन पैटर्न्स हैं जिनकी हेल्प से आप उसे इंटरेस्टिंग वे में बच्चे को करवा पाएंगे। यहाँ पे स्लीपिंग लाइन के कुछ WORKSHEETS हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैंने लैडर्स का पैटर्न लिया है। नेक्स्ट मैंने एक हट का डिज़ाइन ड्रॉ किया है, जिसमें जो बीच की ट्रेसिंग है स्लीपिंग लाइन वाली वो हम बच्चे से ड्रॉ करवाएंगे और सेम एज हम उन्हें कलर का प्रलोभन देंगे। अच्छे लीजिए, फिर इसमें सुंदर सुंदर कलर भरिएगा। यहाँ पे एक कार का डिज़ाइन बनाया है, बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन है। फोर्थ मैंने यहाँ पे एक फ्लैग का पैटर्न लिया है। आप चाहें तो इनके अलावा और भी पैटर्न जो आपके ध्यान में है आप उन्हें ड्रॉ करके इसे और इंटरेस्टिंग वे में बच्चे को सिखा सकते हैं। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल और स्क्वायर का शेप और साथ में एक केक का शेप भी लिया है। तो आप भी इस तरह से बहुत इनोवेटिव वे में बच्चों को ट्रेसिंग सिखा सकते हैं। यहाँ पे स्लांटिंग लाइन के कुछ WORKSHEETS मैं शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक घर बनाया है। नेक्स्ट यहाँ पे बादलों का डिज़ाइन है जिसमें जो बारिश की बूंदें हैं वो स्लांटिंग पैटर्न में आ रही हैं। सेम एज यहाँ पे काइट है अगेन, बट इस बार स्टैंडिंग लाइन नहीं होके स्लांटिंग वे में है। यहाँ पे एक सूरज का पैटर्न ड्रॉ किया है जिसमें स्लांटिंग लाइंस भी है और साथ साथ स्लीपिंग लाइन की भी पैटर्न है। तो आप सूरज के पैटर्न में अपने according sleeping line, standing line और स्लांटिंग लाइन तीनों को इंक्लूड कर सकते हैं। और चाहे तो जो सर्कल है वहाँ पे भी आप डैश डैश कर दें तो वहाँ पे वो कर्व की भी प्रैक्टिस कर पाएगा। तो चारों पैटर्न हमें एक ही साथ मिल जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे कर्व्ड लाइन के कुछ पैटर्न के लिए मैंने सबसे पहले कैटरपिलर का डिज़ाइन ड्रॉ किया है। नेक्स्ट यहाँ पे एक टी कप है जिसकी जो डंडी होती है, हैंडल है, वो कर्व शेप में है जिसे बच्चा ट्रेस करेगा। नेक्स्ट बलून की जो स्ट्रिप्स हैं वो कर्व पैटर्न में दी हैं। इसके बाद यहाँ पे एक बटरफ्लाई शेयर किया है जिसमें बहुत सारे कर्व हैं जिन्हें बच्चे को ट्रेस करने हैं। लास्ट में मैंने यहाँ पे रेनबो का एक पैटर्न लिया है जिसे भी आप बच्चे को बहुत इंटरेस्टिंग वे में कर्व की प्रैक्टिस भी करवा पाएंगे और अच्छे से कलरिंग भी करवा पाएंगे।
LINING पैटर्न को किस तरह से इजी और इंटरेस्टिंग वे में बच्चों के सामने इंट्रोड्यूस किया जाए। इससे पहले भी इस सीरीज़ का एक वीडियो आ चुका है जिसमें हमने जाना था नर्सरी के बच्चों की पढ़ाई की शुरुआत कहाँ से की जाए, किस तरह से उन्हें वर्ड्स, अक्षर या नंबर से इंट्रोड्यूस किया जाए। तो अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगी, जाके वो वीडियो ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और इस सीरीज़ में आपके कोई सुझाव या सजेशंस हैं तो ज़रूर आप मुझे सजेस्ट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, जिससे मैं अपने और वीडियोस को इम्प्रूव कर सकूं। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो भी कमेंट कीजिएगा ताकि मेरा मोटिवेशन और बढ़ सके। और अगर आपको वीडियो ये सीरीज़ पसंद आ रही है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलिएगा। और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।